यहां पर जो पहला वर्ड है sovereign इसका मतलब preamble के पहले लाइन से मिलता है यहां पर people of India मतलब की हम सब लोग के पास यह ultimate authority है कि हम लोग इस देश को govern कर सकते हैं यही sovereignty कहलाती है साती साथ sovereign का यह भी मतलब है कि यहां पर कोई external influence या फिर कोई external factor इंडिया के उपर दबाव नहीं डाल सकता है या कोई decision लेना है इंडिया के पास अपना खुद का legislature है जो कि इस country के लिए lawmaking का काम करता है हम सब के लिए कुछ limitations के साथ law को frame करता है यहां पर एक बड़ा question आता है कि क्या सभी देश 100% sovereign हो सकते है देखो जिस हिसाब से हम लोग एक global arena की बात करते है इस global village के concept के अंदर में कोई भी 100% sovereign नहीं हो सकता है वो चाहे अमेरिका चाइना जैसे बड़े देश क्यों नहीं हो यहां पर जो external factors हैं वो थोड़ा ही सही लेकिन influence जरूर करते है हर एक छोटी छोटी decision making पर